तो अब नेक्स्ट है दोस्तों, संपत्ति का श्रम सिद्धांत, लेबर थ्योरी ऑफ प्रॉपर्टी। तो लॉक संपत्ति को मूल अधिकार मानता है या मूल नेचुरल राइट मानता है ना, मूल प्राकृतिक अधिकार मानता है संपत्ति को। बेसिकली एक प्रश्न उठता है कि संपत्ति पैदा कैसे होती है, संपत्ति पैदा कैसे होती है। तो लॉक का मानना था कि जो प्राकृतिक चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल भूमि है, प्राकृतिक चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल भूमि है, तो अगर कोई व्यक्ति उसमें अपना श्रम लगा देता है, श्रम लगा देता है, तो वो उस मूल, अ, संपत्ति का मालिक बन सकता है। तो अगर कोई भूमि है और कोई व्यक्ति उस पर अपना श्रम लगा देता है तो वो उस संपत्ति का मालिक बन सकता है। तो फॉर एग्जाम्पल कोई भूमि, जैसे गोचर की भूमि होती है, इसे अपन कॉमन्स कहते हैं। अगर कोई व्यक्ति उस पर बाड़ा लगा के, है ना, उस पर उत्पादन करने लगा, अपनी मेहनत करने लगा, अब ये उसके स्वामित्व में चीज़ें आ जाएंगी। अच्छा, गोचर को निजी स्वामित्व में लाने का फायदा क्या होगा? इससे फायदा ये होगा कि जो गोचर भूमि है, जो अभी तक उसका कोई उपयोग नहीं हो रहा था, इससे क्या होगा कि जो उपयोग, जो भूमि है उसका उपयोग हो जाएगा, है ना, उत्पादन बढ़ेगा, तो लोगों को रोजगार मिलेगा, तो ये सब चीज़ें हो जाएंगी। तो इसलिए भी ये संपत्ति के अधिकार को महत्वपूर्ण मानता है। लेकिन जो संपत्ति का अधिकार है, तो संपत्ति का अधिकार है उस पर लॉक प्रतिबंध लगाता है। कौन से प्रतिबंध लगाता है उसको देखना पड़ेगा। इसका जो पहला प्रतिबंध है कि आप दूसरों के लिए पर्याप्त छोड़ दीजिए, दूसरों के लिए आप पर्याप्त छोड़िए। पहला तो प्रतिबंध यही है कि आप इतना ज़्यादा ना अपने ऊपर कब्जा, मतलब संपत्ति पर कब्जा के लिए कि दूसरों के लिए ना बचे, तो दूसरों के लिए पर्याप्त आपको छोड़ना है। दूसरा है दूसरों, दूसरों के संपत्ति के मामले में, दूसरों के संपत्ति के मामले में आप हस्तक्षेप नहीं करेंगे, दूसरों के संपत्ति के मामले में आप हस्तक्षेप नहीं करेंगे, तो ये दूसरा शर्त है। तीसरी जो शर्त है कि आप संपत्ति का विनाश नहीं करेंगे, है ना, स्पॉइल नहीं करेंगे आप संपत्ति को, क्यों? क्योंकि संपत्ति को स्पॉइल करने का आपका अधिकार नहीं। फॉर एग्जाम्पल आपने, आपने सौ क्विंटल ना गेहूं, सौ, एक हज़ार क्विंटल या सौ क्विंटल आपने गेहूं उत्पादन कर लिया, आपकी जो उपयोगिता है वो दस क्विंटल की है, तो आपने नब्बे क्विंटल गेहूं रख लिया और वो सड़ गया, तो ये आपको अधिकार नहीं है। हाँ, संपत्ति का विनाश नहीं करेंगे, फिर आप उसको बांट देंगे। तो ये तीन प्रतिबंध लगाता है। आगे चल के हम लॉकियन प्रोविजो या लॉकियन परंतुक प्रोविजो या लॉकियन परंतुक करके एक कॉन्सेप्ट देखेंगे। तो यही है लॉकियन परंतुक क्या है, यही है कि जो दूसरों के लिए आप पर्याप्त मात्रा में संपत्ति छोड़ दें, दूसरों के लिए पर्याप्त मात्रा में आप संपत्ति को छोड़ दीजिए, पर्याप्त मात्रा में संपत्ति को छोड़ दो। इसका आधुनिक रूप में, आधुनिक समय में इसका प्रयोग कौन करता है? रॉबर्ट नॉजिक। रॉबर्ट नॉजिक इसका आधुनिक रूप में प्रयोग करता है। और रॉबर्ट नॉजिक अपनी पुस्तक anarchy state and utopia, anarchy state and utopia में ये बात करता है। एनार्की स्टेट एंड यूटोपिया में ये बात करता है।
कि जो व्यक्ति है ना श्रम अपना लगा देता है किसी भी वस्तु में, तो वो व्यक्ति वो वस्तु उसकी हो जाएगी और एक व्यक्ति के पास अधिकार है कि वह कितनी भी संपत्ति अर्जित कर सकता है, हम्म, कितनी भी अनलिमिटेड संपत्ति अर्जित कर सकता है। लेकिन एक लिमिटेशन उसके ऊपर ये लगाता है कि इससे क्या होगा, आपने अनलिमिटेड संपत्ति तो कमा ली, लेकिन इससे अन्न की स्थिति, अन्न की स्थिति पे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, तो अन्न की स्थिति पहले से खराब नहीं होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल एक कोई कुआँ है, एक कुआँ है ना, जो कि कॉमन में था, जहाँ से हर व्यक्ति पानी लेता था, लेकिन आपने क्या किया, अपना श्रम लगाया और वहाँ पर बाड़ा लगा दिया। अब आपने कहा कि अब दस रुपए दो और पानी लो, दस रुपए दो और पानी लो, तो ये गलत है, है ना, ये आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो एक ही कॉमन सोर्स था जहाँ से हर व्यक्ति पानी लेता था। तो आप ऐसी चीज़ का, ऐसी चीज़ पर आप अपना श्रम लगा के, ऐसी चीज़ पर श्रम लगा के आप उसको अपना नहीं बना सकते हैं जिससे सभी के हित जुड़े हों। तो है ना, तो दूसरों की जो स्थिति है वो पहले से खराब ना हो या दूसरों के लिए आप पर्याप्त छोड़ दें। तो ये एक शर्त है, इसे लॉकियन प्रोविजो कहते हैं, जिसे लॉक उपयोग करता है। आगे चल के इसका जो महत्वपूर्ण जो जो महत्वपूर्ण इसका विवेचना है ये रॉबर्ट नॉजिक करता है। हाँ, रॉबर्ट नॉजिक फॉर एग्जांपल एक और उदाहरण है इसका, अगर लॉकियन प्रोविजो को देखो तो अगर आपने कोरोना का टीका बनाया तो ये केस में अगर एक कॉमन कोई चीज़ है वहाँ से आप चीज़ों को है उस पर आप श्रम लगा के उसको अपना बना रहे हैं तो ये गलत है। लेकिन फॉर एग्जांपल आपने कोरोना का टीका बना लिया, अब आप उसको एक लाख रुपए में बेच रहे हैं, तो ये लॉक के लिए या रॉबर्ट नॉजिक के लिए ये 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 वैलिड होगा। क्यों वैलिड होगा? क्योंकि इसने क्योंकि इसमें आपने अपना श्रम लगाया है। दूसरी चीज, अब चूंकि कोरोना से बहुत सारे लोग मर रहे हैं तो आप भले इसको एक लाख में एक लाख में बेच रहे हैं, लेकिन इससे क्या हो रहा है, दूसरों की स्थिति खराब नहीं हो रही बल्कि सही हो रही है। तो ऐसा आप कर सकते हैं। कुछ लोग ऐसे होंगे जो एक लाख की बजाय अपने जीवन को महत्वपूर्ण मानेंगे, तो इससे लोगों की स्थिति बेहतर होगी, इसलिए ये आप ऐसा कर सकते हैं। लेकिन लेकिन आप कोई एक कुआं है जिसका उपयोग सभी कर रहे हैं, उसको आप अपना श्रम लगा के अपना नहीं बना सकते। बेसिकली जो रॉबर्ट नॉजिक है, आप आगे चल के देखेंगे कि ये नियो लिबरल थिंकर है, नियो लिबरल थिंकर है। और ये बेसिकली जब अमेरिका ने, जब अमेरिका जो है ना, जो अरब देश थे अमेरिका का, वहाँ उससे उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर में जब विवाद हो गया था, जब वहाँ पर उन्होंने तेल सप्लाई करना बंद कर दिया था, तो बेसिकली उस चीज़ को संदर्भ में लेके बोल रहा है ना, ये पॉलिटिक्स बेसिकली कर रहा है और कुछ नहीं कर रहा है कि ऐसा आप नहीं कर सकते हो। इस चीज़ों को वो आ, मतलब जो अरब देश उस समय कर रहे थे उसको ये गलत बताता है। तो चलिए इसमें थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, समझाने का तो हो गया।
तो संपत्ति का श्रम सिद्धांत, तो इसे स्वामित्व का श्रम सिद्धांत भी कहा जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार प्राकृतिक संसाधनों पर कोई भी व्यक्ति अपने श्रम द्वारा मालिकाना हक प्राप्त कर सकता है। John Locke के अनुसार व्यक्ति ने अपने श्रम व योग्यता से जो संपत्ति बनाई है उस पर उसका पूरा अधिकार है। राज्य उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता है। संपत्ति के व्यक्तिगत स्वामित्व का समर्थन करता है। तो यहीं से यहीं से हमने जब उसको पढ़ा था तो ये स्वायत्त मूलक स्वायत्त मूलक व्यक्तिवादी, स्वायत्त मूलक व्यक्तिवादी या स्वायत्त मूलक बुर्जुआ ऐसा कुछ बोलता है सीबी मैकफरसन इन लोगों को। तो यही है है ना, कि आप अपनी योग्यता क्षमता के आधार पर ना कितना भी संपत्ति कमा सकते हैं और राज्य उस पर हस्तक्षेप नहीं करेगा। तो यहीं से स्वायत्त मूलक व्यक्तिवादियों का कंसेप्ट आता है। फिर निजी संपत्ति से लॉक का तात्पर्य भूमि से है। यह तब उत्पन्न होती है जब व्यक्ति भगवान द्वारा प्रदत्त की गई चीजों के साथ अपने श्रम को मिलाता है। निजी संपत्ति हासिल करने का यह अधिकार अप्रतिबंधित अर्थात अबाध होता है। इसमें तब तक हस्तक्षेप नहीं किया जा सकता जब तक कोई भी कोई भी किसी और के अधिकार का उल्लंघन ना करे, जरूरत से ज़्यादा इकट्ठा ना करे या संपत्ति को खराब ना करे। तो किसी और के है ना अधिकार का आप उल्लंघन ना करें, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जरूरत से ज़्यादा इकट्ठा मत करें। और तीसरी चीज़, आप संपत्ति को खराब ना करें। लॉक के संपत्ति का श्रम सिद्धांत से प्रभावित कौन कौन है? तो क्लास की जो अर्थशास्त्री हैं डेविड रिकार्डो, डेविड रिकार्डो का मूल का श्रम सिद्धांत है और वैज्ञानिक समाजवादी कार्ल मार्क्स का प्रसिद्ध अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत यहीं से लिया गया। बल्लाक मनुष्य को बल्लाक मनुष्य को बल्लाक मनुष्य को संपत्ति का असीमित अधिकार नहीं देता है। वह उस पर तीन महत्वपूर्ण सीमाएं लगाता है। कौन कौन सी? श्रम सीमा, यानी जितना श्रम उतनी संपत्ति, जितना श्रम उतनी संपत्ति, है ना। दूसरा पर्याप्तता की सीमा, यानी जितना आवश्यक हो उतना ही रखो, बाकी संपत्ति दूसरों के लिए छोड़ दो। तीसरा विनाश की सीमा, यानी स्पॉइलर, यानी जितना जितनी वस्तु का है जितना आप सदुपयोग कर सकें उतना ही रखें। ईश्वर ने कोई वस्तु बिगाड़ने या नष्ट करने के लिए नहीं दी है। लेकिन आलोचकों के अनुसार मुद्रा के आविष्कार के बाद अब ये सीमाएं व्यर्थ हो चुकी हैं। क्यों? क्योंकि मुद्रा अब विनाश किसी की वस्तु नहीं रह गई है, है ना। विनाश वाली सीमा अब इसमें नहीं फिट होती है, क्योंकि मुद्रा नॉन स्पॉइल है, नॉन स्पॉइल है, क्योंकि मुद्रा कभी खराब तो होती नहीं है, है ना, आपने देखा है। इसीलिए मैकफर्सन कहता है कि लॉक स्वयं मूलक व्यक्तिवादी है, पजेसिव इंडिविजुअल है, पजेसिव इंडिविजुअलिस्ट है, बुर्जुआ तानाशाही का प्रवक्ता है, यानी कि advocate advocated dictatorship of bourgeois, और पूंजीवादी भावना स्पिरिट ऑफ कैपिटलिज्म का प्रतिनिधि है। लॉक मध्ययुगीन सामंतवादी विचारों से तो हटता है, पर हाफ द्वारा स्वीकृत बुर्जुआ विचार को स्वीकृत देता है, है ना। तो लॉक लॉक मध्ययुगीन सामंतवादी विचारों यानी कृषि अर्थव्यवस्था से तो ये ऊपर उठ जाता है, पर यह हॉब्स द्वारा स्वीकृत बुर्जुआ विचार, बुर्जुआ विचार यानी कैपिटलिस्ट विचार, है ना, जो उभर रहे थे, जो मिडिल क्लास के विचार थे, उनको स्वीकृति दे देता है, ऐसा सीबी मैकफर्सन बोलता है। पर मैकफर्सन को John Donne, Peter Laslett, James Tully व चार्ल्स वुड जैसे विचारक गलत बताते हैं। चार्ल्स वुड के अनुसार मैकफर्सन इतिहास को विकृत कर रहे हैं। चार्ल्स वुड क्या बोलता है कि मैकफर्सन इतिहास को विकृत कर रहे हैं।
लॉक दो प्रकार के अधिकार देता है, जीवन व स्वतंत्रता से निकले उदारवादी विचार। तो लॉक के दो अधिकार हैं, कौन कौन से? जीवन और स्वतंत्रता। जीवन है ना, कौन कौन से? तीन बेसिकली वो नेचुरल राइट देता है। कौन कौन से? Right to life, liberty and property. उससे जो उदारवादी विचार निकले हैं कौन कौन से? राइट टू लाइफ और लिबर्टी से जो उदारवादी विचार निकले हैं वो कौन कौन से हैं? अब राइट टू लाइफ और लिबर्टी यानी आपको स्वतंत्रता देनी है और जीवन का अधिकार देना है, तो उसके लिए आपको सीमित सरकार देनी पड़ेगी। हॉब्स क्या कहते हैं? निरंकुश यानी लेवियाथन, उससे आगे उसके ऊपर कुछ नहीं। तो अब लेवियाथन को कुछ जस्टिफिकेशन नहीं देना है, है ना, वो निरंकुश है। जबकि जो लॉक है ये सीमित सरकार की बात करता है, ये संवैधानिक सरकार की बात करता है, संवैधानिक सरकार की बात करता है और ये कंसेंट की बात करता है, कंसेंट से शासन की बात करता है, यानी सहमति का शासन की बात करता है। लॉक प्राकृतिक अधिकार के रूप में स्वतंत्रता को सार्वभौमिक अधिकार मानता है। तो लॉक प्राकृतिक अधिकार के रूप में स्वतंत्रता को सार्वभौमिक अधिकार मानता है, यूनिवर्सल राइट मानता है। संपत्ति के अधिकार से निकले उदारवादी विचार, अब संपत्ति के, संपत्ति के जो अधिकार है उससे कौन से कौन से उदारवादी विचार निकले हैं, तो ये है निगेटिव लिबरलिज्म। निगेटिव लिबरलिज्म इसका मतलब क्या है? निगेटिव लिबरलिज्म मतलब राज्य का जो कार्य है वो केवल क्या है, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना। राज्य बहुत ज़्यादा इंटरफियर नहीं करेगा, इंटरफियर नहीं करेगा। हाँ, तो निगेटिव उदारवाद यानी राज्य लॉ एंड ऑर्डर के अलावा और किसी चीज़ पर ध्यान नहीं देगा, है ना, निगेटिव लिबरलिज्म है ये। दूसरा, इसे ही आगे चल के हम देखेंगे कि जो हस्तक्षेपकारी राज्य, दूसरा जो संपत्ति का अधिकार से जो निकले उदारवादी विचार है, हस्तक्षेपकारी राज्य यानी लेसा फेयर स्टेट, यानी स्टेट इकोनॉमी में किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करेगा, है ना, जैसा चल रहा है उसे चलना देगा। रात्रि प्रहरी राज्य यानी night watchman state, night watchman state या पुलिस स्टेट, यह लोक कल्याणकारी राज्य का उल्टा होता है, है ना। जो रात्रि प्रहरी राज्य है और पुलिस स्टेट है, यह लोक कल्याणकारी जो पुलिस स्टेट होता है ये लोक कल्याणकारी राज्य का उल्टा होता है। तो ये रात प्रहरी स्टेट यानी लॉ एंड ऑर्डर, यानी कि जो राज्य है ये केवल नाइट वॉचमैन की तरह काम करेगा, नाइट वॉचमैन की काम करेगा, है ना, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करेगा, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करेगा, ये देखेगा कि लोग सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इंटरफियर नहीं करेगा, ना तो इकोनॉमी में इंटरफियर करेगा और ना तो ना तो राजनीति में इंटरफियर करेगा, है ना, लोगों के। जब हॉब्स निरंकुश राजतंत्र का समर्थन करता है, वहीं लॉक संवैधानिक राजतंत्र यानी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की बात करता है और ये एब्सोल्यूट मोनार्की की बात करता है। फिर जो आज भी ब्रिटेन में कायम है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आज भी ब्रिटेन में कायम। संवैधानिक राजतंत्र जहां राजसत्ता जनाधिकारों द्वारा सीमित हो जाती है। तो अब यहाँ पर जो राजा की सत्ता है, राजा की सत्ता है, अब वो बिल ऑफ राइट के माध्यम से हमने देखा था ना, जब सोलह सौ नवासी में आई थिंक हुआ था बिल ऑफ राइट, वहां से अब राजा की सत्ता सीमित हो गई। लॉक के प्राकृतिक अधिकार है कौन कौन से? Right to life, liberty and property.
से जो है तो अमेरिकी जो संविधान है कि अधिकार व्यक्ति को जीवन, स्वतंत्रता व सुख प्राप्ति का अधिकार है, यहीं से निकल कर आते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि जो लॉक है ये अमेरिका का दार्शनिक पिता है, अमेरिका का दार्शनिक पिता है। क्योंकि अमेरिका के संविधान में जो अधिकार निकल आते हैं, जहाँ पर वो कहता है, अमेरिका का संविधान कहता है कि व्यक्ति को जीवन, स्वतंत्रता व सुख प्राप्ति का अधिकार है, ये यहीं से निकल कर आते हैं। किससे? लॉक के जो right to life, liberty and property के अधिकार है, नेचुरल राइट, वहीं से। लॉक को सामान्य बुद्धि यानी कॉमन सेंस का दार्शनिक माना जाता है। क्यों? क्योंकि हॉब्स ने जो लॉक है इसने बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम पे जाके निरंकुशता की बात नहीं की है, ये सीमित सरकार की बात करता है, सीमित सरकार की बात करता है, कंसेंट की बात करता है, कंसेंट की बात करता है ना। थॉमस पेन जो यूएसए के हैं ने भी लॉक की तरह प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन किया है। थॉमस पेन की फेमस बुक कौन कौन सी है? कॉमन सेंस और right of man, common sense and right of man. अब शब्दों का प्रयोग देख लेते हैं। तो बेसिकली जो राज्य है, राज्य का प्रयोग सिविल सोसाइटी की तरह किया गया है, राज्य का प्रयोग सिविल सोसाइटी की तरह किया गया है। तो लॉक राज्य को सिविल सोसाइटी कहता है और सिविल सोसाइटी यह समझौते का परिणाम है, समझौते का परिणाम है। फिर सरकार को ये ट्रस्ट बोलता है, सरकार को ट्रस्ट बोलता है, और ये विश्वास पर आधारित एक न्यास है, तो सरकार को ट्रस्ट कहा जाता है। क्रांति, क्रांति अपील टू हेवन, इसको लॉक बोलता है, अपील टू हेवन यानी स्वर्ग से दरख्वास्त, है ना, अपील टू हेवन यानी विरोध का अधिकार बेसिकली। इसलिए लॉक को क्रांतियों का दार्शनिक कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसने रक्तहीन क्रांति का समर्थन किया था। और क्रांतियों का दार्शनिक इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि लॉक ये व्यवस्था करता है कि लोग हर पाँच साल में सरकार बदल सकते हैं, सरकार बदल सकते हैं, और इसी को वो क्रांति बोलता है, है ना, इसी को वो क्रांति बोलता है। क्रांति या विरोध बहुसंख्यकों द्वारा ही होगा, तो अब क्रांति किसके द्वारा होगी, है ना, सरकार किसके द्वारा पलटेगी? अल्पसंख्यक सरकार पलट सकते हैं क्या? नहीं पलट सकते। तो क्रांति या विरोध बहुसंख्यकों द्वारा ही होगा। संप्रभुता, तो ये ऑल सुप्रीम पावर की बात करता है, लेकिन इसकी जो संप्रभुता है ये सीमित संप्रभुता है, ये भी याद रखिएगा, सीमित संप्रभुता है, निरंकुश संप्रभुता हॉब्स की तरह नहीं है। फिर सामाजिक समझौते की तर्क प्रणाली, तो हॉब्स की तरह हम देखते हैं कि सबसे पहले ये हॉब्स भी, हॉब्स की तरह ये भी मानव स्वभाव की बात करता है, मानव स्वभाव की बात करता है। फिर उसके बाद स्टेट ऑफ नेचर का वर्णन आएगा, फिर नेचुरल राइट्स की बात की जाएगी, नेचुरल राइट्स की बात की जाएगी, फिर नेचुरल लॉज आएंगे, है ना, फिर, फिर क्या आएगा, फिर सोशल कॉन्ट्रैक्ट अंतिम में होगा, और फिर सिविल सोसाइटी बनेगी, सिविल सोसाइटी बनेगी, और इसके बाद राज्य बनेगा, राज्य बनेगा। तो बेसिकली जो राज्य को ये सिविल सोसाइटी बोलता है, सरकार को ट्रस्ट बोलता है, ऐसे क्रांतियों का आ, है ना, प्रणेता कहा जाता है और संप्रभुता तो सीमित संप्रभुता की बात करता है, सीमित संप्रभुता की बात करता है। और अपील को ये अपील टू हेवन कहता है और बहुमत द्वारा ही क्रांति की जाएगी, इसलिए इसे क्रांतियों का दार्शनिक कहा जाता है। तो अब इसमें जो मानव स्वभाव है उसको देखते हैं। तो मानव स्वभाव जो सका जो लॉक है मानव स्वभाव कैसे बताता है उसको देखते हैं। तो बेसिकली जो लॉक है वो कहता है कि मानव का स्वभाव अच्छा है, शांति प्रिय है, है ना। मानव का स्वभाव अच्छा है, ये शांति प्रिय है, शांति प्रिय है, ये मेल जोल वाला है, मेल जोल वाला है और इसमें समानता है, समानता है। हॉब्स भी समानता की बात बोलता है। तो ये शक्ति समानता, हॉब्स शक्ति समानता की बात करता है, शक्ति समानता की बात करता है। जबकि जो लॉक है ये नैतिक और तार्किक समानता की बात करता है, नैतिक व तार्किक समानता की बात करता है। क्यों? क्योंकि क्योंकि सभी लोग विवेकशील हैं, विवेकशील हैं, इसलिए उन्हें पता है कि हमारा हित कहाँ है। जबकि जो हॉब्स है वो कहता है कि सारे लोग समान हैं, लेकिन किस सेंस में? शक्ति के सेंस में, इसलिए वो मत्स्य न्याय की बात करता है, है ना। तो एक तो लठ लठ की पावर होती है, दूसरी बुद्धि बल होता है, है ना। तो अब जो व्यक्ति लठ से जीत जाएंगे तो ठीक है, माइट इज राइट होगा, हॉब्स की बात कर रहे हैं, माइट इज राइट. लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके पास बुद्धि होगी तो फिर वो षड्यंत्र रचेंगे, है ना। तो भले वो कमजोर हैं लेकिन अपनी बुद्धि से फिर वो जीत जाएंगे। तो इस प्रकार वो हॉब्स बोलता है कि सभी व्यक्ति समान है, है ना, सभी व्यक्ति समान है इन द सेंस ऑफ शक्ति, शक्ति। जबकि जो लॉक है ये ये तार्किकता तार्किकता और नैतिकता की बात करता है कि तार्किकता और नैतिकता के संदर्भ में सभी व्यक्ति समान हैं, सभी व्यक्ति विवेकशील हैं, उन्हें पता है कि हमारा हित कहाँ है। तो इसमें देखते हैं सकारात्मक जो मानव स्वभाव है इसको देखते हैं। तो ये सकारात्मक चित्रण करता है कि मानव शालीन है, व्यवस्था प्रिय है, मेलजोल वाला है और विवेकशील होता है। हॉब्स की भांति लॉक भी मानव की समानता में विश्वास करता है, परंतु दोनों की समानता की धारणा भिन्न है। जहां हॉब्स की धारणा है कि शारीरिक शक्ति की निर्बलता बौद्धिक शक्ति यानी छल कपट षड्यंत्र आदि द्वारा पूरी की जाती है, तो शक्ति की निर्बलता भौतिक शक्ति वही जो हम जिनके पास लठ है तो ठीक है, लेकिन कुछ लोग बुद्धिमान भी होंगे तो वो छल कपट षड्यंत्र द्वारा अपनी उस शारीरिक कमी है उसको पूरा कर लेंगे। जरूरी नहीं है कि आप लाठी से ही ना किसी को मारें, आप अपने शब्द से भी लोगों को घायल कर सकते हैं। तो यही है, जो व्यक्ति बौद्धिक होता है शब्दों से घायल करता है लोगों को। अतः व्यक्ति समान है। वहीं लॉक लिखता है कि मानव मानव होने के नाते नैतिक दृष्टि से परस्पर समान है और उन्हें समान अधिकार मिलना चाहिए। प्रकृति प्रदत्त बुद्धि व विवेक बुद्धि के प्रकाश को लॉक दैवी प्रकृति का स्फुटलिंग कहकर पुकारता है। प्रकृति प्रदत्त बुद्धि व विवेक बुद्धि को, बुद्धि के प्रकाश को लॉक दैवी प्रकृति का स्फुटिलिंग कहकर पुकारता है। फिर स्टेट ऑफ नेचर की जब बात करते हैं वो क्या था, तो हमने हॉब्स को पढ़ा तो हमने देखा था कि स्टेट ऑफ नेचर ये राज्य पूर्व प्लस समाज पूर्व दोनों स्थिति थी। क्योंकि राज्य का भी निर्माण नहीं हुआ था, राज्य का निर्माण तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट के बाद होगा, तो ये राज्य पूर्व स्थिति थी। और समाज का भी निर्माण नहीं हुआ था, कोई धार्मिक संस्था नहीं थी, कोई पारिवारिक संस्था नहीं थी, ना कोई सामाजिक या आर्थिक संस्था नहीं थी। इसलिए ये हॉब्स के लिए, हॉब्स के लिए ये सामाजिक, है ना, समाज पूर्व और राज्य पूर्व दोनों की स्थिति थी। लेकिन लॉक के लिए, लॉक के लिए ये राज्य पूर्व स्थिति तो है, राज्य पूर्व स्थिति तो है, ये समझौता पूर्व की स्थिति तो है, है ना, लेकिन ये समाज पूर्व की स्थिति नहीं है, समाज पूर्व की स्थिति नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ चल के हम देखेंगे कि समाज का निर्माण हो जाएगा, है ना। शिक्षा, शिक्षा, उद्योग, ये सब चीज़ें पहले से एग्जिस्ट कर रही हैं, है ना। क्योंकि हॉब्स के, जब हॉब्स स्टेट ऑफ नेचर की वर्णन करता है तो वो कहता है कि उद्योग नहीं है। क्यों? क्योंकि फल निश्चित नहीं है, उद्योग नहीं है, कला नहीं है, संस्कृति नहीं है, कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि फल ही निश्चित नहीं है। लेकिन यहाँ पर समाज का निर्माण हो गया है। आगे चल के हम देखेंगे कि सिविल सोसाइटी का निर्माण हो चुका है हॉब्स में, सॉरी लॉक में। तो ये केवल और केवल राज्य पूर्व स्थिति है, समझौता पूर्व स्थिति है, ना कि ये समाज पूर्व स्थिति है। क्यों? क्योंकि समाज का निर्माण तो पहले ही हो चुका है। तो चलिए देखते हैं, इसमें थोड़ा सा इसको पढ़ते हैं। प्राकृतिक अवस्था, तो ये पारस्परिक सहयोग और शांति की अवस्था है। लॉक द्वारा वर्णित प्राकृतिक अवस्था पूर्व राजनीतिक है पर पूर्व सामाजिक नहीं है, क्योंकि समाज का निर्माण तो पहले ही हो चुका है। जबकि हॉब्स प्राकृतिक अवस्था को पूर्व राजनीतिक व पूर्व सामाजिक दोनों मानता है। लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में शासन प्रकृति प्राकृतिक विधि द्वारा होता है। लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में जो शासन है प्राकृतिक विधि द्वारा होता है। प्राकृतिक अवस्था में प्राकृतिक अधिकार और प्राकृतिक विधियां होती हैं, पर एक कमी है, कानूनों की व्याख्या करने वाली, लागू करने वाली व न्याय निर्णय करने वाली संस्थाएं नहीं हैं। अतः कई बार कुटिल लोग व्यवस्था भंग कर देते हैं, अतः सामाजिक समझौता जरूरी है। अच्छा, अब एक प्रश्न उठता है कि जब स्टेट ऑफ नेचर शांति प्रिय व्यवस्था है, शांति प्रिय स्टेज है, है ना, लोगों का स्वभाव अच्छा है, है ना, और मेलजोल वाली स्थिति है स्टेट ऑफ नेचर, है ना, लोग अच्छे से रह रहे हैं, तो समझौते की जरूरत ही क्यों पड़ती है? समझौते की जरूरत ही क्यों पड़ती है? तो समझ, है ना, हर व्यक्ति समान है, है ना, हर व्यक्ति अपने आप में समान है, अच्छा जीवन वो जी रहा है, लेकिन लेकिन एक ऐसी कोई संस्था नहीं है जो कानूनों को सबसे पहले तो बना सके, है ना, कानूनों को लेजिस्लेट कर सके, बना सके, फिर कानूनों को एग्जीक्यूट कर सके, एग्जीक्यूट कर सके, है ना, और कानूनों को एडजुडिकेट कर सके, है ना, समय आने पर लोगों को दंडित भी कर सके या न्याय दे सके। ऐसी कोई संस्था नहीं है। इन ये जो कन्वीनियंस था, इनकन्वीनियंस था, इसको दूर करने के लिए समझौता किया जाता है और राज्य का निर्माण किया जाता है।
तो ये बात है। चलिए इसमें और देखते हैं कि प्राकृतिक अवस्था साधारणतः शांति, सद्भावना, परस्पर सहायता और रक्षा यानी peace, goodwill, mutual assistant and preservation की अवस्था होती है। प्राकृतिक अवस्था ऐसी काल्पनिक स्थिति है जिसमें मनुष्य राजनीति व नागरिक समाज की स्थापना से पहले रहते हैं। इस अवस्था में सकारात्मक कानूनों और राजनीतिक सत्ता का अभाव होता है। सकारात्मक कानून राज्य द्वारा कानून जो बनाए जाते हैं उन्हें सकारात्मक कानून कहते हैं। तो राज्य तो है ही नहीं तो सकारात्मक कानून कहाँ से रहेंगे? राजनीतिक सत्ता तो अब राज्य ही नहीं है तो राजनीतिक सत्ता कहाँ से आएगी? मनुष्य प्राकृतिक कानूनों से शासित होता है। इस अवस्था में सभी मनुष्य स्वतंत्र व समान होते हैं। प्रकृति का कानून मनुष्यों को सही या गलत के बारे में बताता है। मनुष्य तार्किक व विवेकी होते हैं, अतः वो प्राकृतिक कानूनों का पता लगा लेते हैं। प्राकृतिक कानूनों का, क्योंकि मनुष्य, मनुष्य के अंदर रीजन है, मनुष्य के अंदर, है ना, मनुष्य के अंदर रीजन है, तो वो प्राकृतिक कानूनों का पता लगा लेते हैं। प्राकृतिक कानून क्या है? कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति अपने केस में, कोई भी व्यक्ति अपने केस में न्याय, न्यायाधीश नहीं हो सकता है। कोई भी व्यक्ति अपने केस में न्यायाधीश नहीं हो सकता। तो प्राकृतिक नियमों को पता लगा लेते हैं। फिर प्राकृतिक अवस्था संपूर्ण स्वतंत्रता की अवस्था है। यहाँ हर व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति की इच्छा से स्वतंत्र होता है। यहाँ समानता भी होती है क्योंकि किसी भी व्यक्ति को दूसरे से अधिक अधिकार नहीं मिले होते हैं। प्रत्येक व्यक्ति के पास कार्यकारी शक्ति यानी एग्जीक्यूटिव पावर होती है कि वह प्राकृतिक कानूनों का उल्लंघन करने वालों को सजा दे सके, है ना। लेकिन समस्या यहीं से उत्पन्न होती है कि प्राकृतिक कानूनों को उल्लंघन करने वाले को, है ना, सजा दे सके। प्रत्येक व्यक्ति के पास, प्रत्येक व्यक्ति के पास ये पावर होती है। लेकिन फॉर एग्जाम्पल, है ना, किसी का बेटा है, किसी का बेटा है और उसने प्राकृतिक कानून का उल्लंघन कर दिया, अब उसको सजा और उसका ना, अब उसका पिता कैसे उसको सजा दे सकता है? नहीं दे सकता। यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा। या कोई ऐसा व्यक्ति जो अपने केस में ही जो है ना न्याय दे रहा है, तो अपने केस में ही कोई व्यक्ति कैसे न्यायप्रिय हो सकता है? यहीं से समस्या उत्पन्न होती है कि किसी थर्ड पार्टी को बुलाया जाए जो ना निष्पक्ष रूप से, निष्पक्ष रूप से काम कर सके। पर प्राकृतिक अवस्था की मुख्य समस्या यह होती है कि विशिष्ट परिस्थितियों में, तो प्राकृतिक अवस्था की मुख्य समस्या यह होती है कि विशिष्ट परिस्थितियों में प्राकृतिक कानूनों की व्याख्या करने के लिए कोई सार्वजनिक न्यायाधीश नहीं होता है। इसी कारण लोग नागरिक समाज की स्थापना करते हैं, सिविल सोसाइटी, जिसे हॉब्स क्या कहता है, राज्य कहता है, सॉरी लॉक क्या कहता है, राज्य कहता है। फिर संपत्ति वितरण की असमानताओं में वृद्धि के साथ साथ विवाद भी उत्पन्न होंगे, पर प्राकृतिक अवस्था में ऐसे विवादों को हल करने का कोई व्यवस्थित तरीका निष्पक्ष न्यायाधीश नहीं होता, अतः सामाजिक समझौते द्वारा इसकी स्थापना की जाएगी। तो अब अंत में सोशल कॉन्ट्रैक्ट होगा। अब सोशल कॉन्ट्रैक्ट का जो मूल कारण है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट का मूल कारण, मूल कारण है लॉक में, वो क्या है? हॉब्स में तो हमने देखा था कि हॉब्स में जो मूल कारण था वो सुरक्षा थी, है ना, लोग सुरक्षा चाहते थे इसलिए सोशल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। लेकिन लॉक में जो मूल कारण है वो है संपत्ति का अधिकार, यानी संपत्ति मूल कारण है, राज्य संपत्ति की रक्षा करे इसलिए सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया गया। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट दो कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं बेसिकली लॉक में अगर देखा जाए तो, है ना। कौन कौन से? टू ट्रिटाइजेस हुए हैं, टू ट्रिटाइजेस, इसलिए उसके पुस्तक का नाम भी है two treatises on civil government. पहला जो पहला जो समझौता हुआ है वो नागरिकों का नागरिकों से हुआ है, नागरिकों का नागरिकों से हुआ है, नागरिक वर्सेस नागरिक, नागरिकों का नागरिकों से हुआ है कि हम अपनी शक्तियां राजा को सौंपते हैं या ट्रस्ट को या सरकार को, गवर्नमेंट को सौंपते हैं या राज्य को सौंपते हैं। नागरिकों और नागरिकों के मध्य हुआ। लेकिन यह ध्यान रखिएगा कि जो नागरिक हैं उन्होंने अपनी right to life, liberty and property को सौंपा नहीं है। ये तीन राइट अभी भी जो कि नेचुरल राइट हैं लोगों के साथ बने रहेंगे। केवल कौन कौन से राइट सौंपे गए हैं, है ना, राइट टू लेजिस्लेट, है ना, कानून बनाने की शक्ति यानी विधायकी शक्ति, दूसरा कार्यकारी शक्ति यानी एग्जीक्यूटिव पावर, और तीसरा है एग्जीक्यूटिव पावर। तो ये प्रथम कॉन्ट्रैक्ट हो गया। प्रथम कॉन्ट्रैक्ट, तो प्रथम कॉन्ट्रैक्ट ये नागरिकों और नागरिकों के बीच में हुआ है प्रथम कॉन्ट्रैक्ट। तो दूसरा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, जो दूसरा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, अब नागरिक नागरिक तो आपस में समझौता कर लिए हैं, लेकिन अब नागरिक और राज्य के बीच में समझौता हुआ है। दूसरा समझौता नागरिक और राज्य के बीच हुआ है। तो नागरिक प्लस नागरिक और नागरिक जो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे उससे क्या बनेगा, उससे सिविल सोसाइटी बनेगी, सिविल सोसाइटी बनेगी। और जब नागरिक और राज्य आपस में समझौता करेंगे तो इससे सरकार का निर्माण होगा, गवर्नमेंट का निर्माण होगा। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है, एक चीज़ और है कि क्या समझौता भंग हो सकता है, क्या समझौता भंग हो सकता है कि नहीं? हॉब्स क्या बोलता है कि समझौता भंग नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि फिर से हम स्टेट ऑफ नेचर में चले जाएंगे। लेकिन जब लॉक को हम पढ़ते हैं तो लॉक कहता है कि समझौता भंग कर दो ना यार, क्या दिक्कत है। लेकिन यहाँ से हम स्टेट ऑफ नेचर में नहीं जाएंगे। क्यों? क्योंकि हमने नागरिक समाज या सिविल सोसाइटी को बना लिया। क्योंकि सिविल सोसाइटी को बना लिया है इसलिए हम कहाँ नहीं जाएंगे, स्टेट ऑफ नेचर में नहीं जाएंगे। तो भारत बना रहेगा लेकिन सरकारें चेंज होती हैं, सरकारें आएंगी जाएंगी, लेकिन भारत हमेशा रहेगा। तो भारत बना रहेगा लेकिन सरकार बन सकती है, बिगड़ सकती है, है ना। हमारे पास मौका होता है कि हम पाँच साल में सरकार को बदल दें, क्रांति कर दें। फिर जो जब सरकार बनेगी दूसरे दूसरे कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से, तो सरकार को बेसिकली क्या कहता है लॉक ट्रस्ट कहता है। और इसके कर्तव्य होंगे, है ना, इसके कर्तव्य ही कर्तव्य होंगे। जहां पर हॉब्स कहता है कि जो लेवियाथन है उसके केवल अधिकार ही अधिकार होंगे, यहाँ पर सरकार के केवल कर्तव्य ही कर्तव्य होंगे। और कर्तव्य क्या होगा? नेचुरल राइट्स की सुरक्षा करना, संपत्ति की सुरक्षा करना। लेकिन कुछ अधिकार भी होंगे, अधिकार भी होंगे। अधिकार कौन कौन से होंगे? Right to right to legislate, यानी अधिकार क्या होगा? लेजिस्लेशन का, एग्जीक्यूशन का, और थर्ड राइट है, थर्ड राइट है एडजुडिकेशन का, यानी न्याय न्याय देने का। तो बेसिकली जो राज्य होगा, लॉक का जो राज्य है वो चौकीदार की तरह काम करेगा, है ना। और यहाँ पर हर व्यक्ति जाग जागृत रहेगा और हर पाँच साल में अगर वो चाहे तो समझौता कर सकता है। एक फिर से समय बात आती है, जब हमने देखा था हॉब्स को पढ़ा था, तो हॉब्स ने कहा था जो समझौता है ये काल्पनिक है, है ना, काल्पनिक समझौता है। इसका ऐतिहासिक जो परिप्रेक्ष्य है उसमें कोई विशेष औचित्य दिखता नहीं। हालांकि अमेरिका में दिखता है, है ना, अमेरिका के लोग चूंकि, है ना, अनसिविलाइज्ड थे तो वहाँ पर ये दिख जाता है, लेकिन उतना ज़्यादा मतलब वो उसको फोकस नहीं करता है, ये काल्पनिक ही मानता है, है ना, मोटे तौर पर। लेकिन जो लॉक है ये इसे काल्पनिक नहीं मानता, इसे ऐतिहासिक मानता है, ऐतिहासिक मानता है और ये मानता है कि ऐसी चीज़ें हुई हैं। तो एक एक मेफ्लावर मेफ्लावर करके एक फ्लावर करके एक समझौता हुआ था, समझौता हुआ था। बेसिकली जो फ्लावर समझौता हुआ था ये जेम्स फर्स्ट से जेम्स फर्स्ट से जो नाराज व्यक्ति थे, जब वो इंग्लैंड से अमेरिका जा रहे थे तो वो नाव में बैठ के ये समझौता करते हैं। तो ये बेसिकली समझौता हुआ था, समझौता हुआ था। समझौता क्या हुआ था कि अब हम लोग एक सीमित सरकार की स्थापना करेंगे, हम, है ना, एक राज्य की स्थापना करेंगे सबसे पहले तो, फिर राज्य होगा वो सीमित होगा, सीमित सरकार होगी, संविधानवाद लाया जाएगा, रूल ऑफ लॉ से रूल होगा और सीमित संप्रभुता का कॉन्सेप्ट ये देते हैं। तो यहाँ पर हम लोग चलिए पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, कहाँ से छोड़ा था हम लोगों ने, सोशल कॉन्ट्रैक्ट से। तो प्राकृतिक अवस्था की स्थिति से निपटने हेतु विवेकशील मनुष्य दो समझौते करते हैं। पहला प्राथमिक समझौता, तो इसमें ये प्राथमिक नहीं मतलब पहला समझौता, इसमें नागरिक समाज यानी सिविल सोसाइटी यानी राज्य बनता है। यह नागरिकों के मध्य समझौता होता है। नागरिकों के मध्य बन के राज्य बन गया तो नागरिकों ने आपस में समझौता करके राज्य का निर्माण किया ना, सिविल सोसाइटी का निर्माण किया। अब दूसरा समझौता होगा नागरिकों व राज्य के मध्य ना, तो राज्य तो बन चुका है, आपस में लोगों ने समझौता करके राज्य बना दिया, अब राज्य और नागरिकों के मध्य समझौता होगा। और इसे क्या कहता है, जो लॉक है, ट्रस्ट कहता है। ट्रस्ट के रूप में सरकार की स्थापना की जाएगी। इस प्रकार राज्य और सरकार के में भेद स्थापित करता है लॉक। तो राज्य और सरकार में भेद स्थापित करता है कौन? लॉक। सामाजिक समझौते के तीन चरण होंगे। पहला, अनुबंधकर्ताओं द्वारा समुदाय की स्थापना की जाएगी। तीन चरण होंगे इसमें। सबसे पहले समुदाय की स्थापना की जाएगी, फिर सरकारी संस्थानों की स्थापना की जाएगी और लास्ट में कर लगाने वाले प्राधिकरण की स्थापना की जाएगी। यह इसलिए आवश्यक है क्योंकि सरकार उन लोगों की सहमति के बिना उनकी संपत्ति को जब्त या पुनर्वितरित नहीं कर सकती है जिनकी यह संपत्ति। संपत्ति वितरण की समस संपत्ति वितरण की असमानताओं के कारण समाज में जो झगड़े होंगे उनसे संपत्ति का अधिकार सुरक्षित नहीं रह पाएगा। अतः वह प्राकृतिक अधिकारों, विशेष विशेषकर संपत्ति के अधिकार की रक्षा के लिए राज्य का निर्माण किया गया है ना। वही संपत्ति के अधिकार के लिए राज्य का निर्माण किया गया। लॉक का महत्वपूर्ण कथन है कि संपत्ति की सुरक्षा का विचार ही मनुष्यों को यह प्रेरणा देता है कि वे सामाजिक समझौता करें और प्राकृतिक अवस्था का त्याग करके नागरिक समाज यानी राज्य की स्थापना करें। समझौते के बाद भी प्राकृतिक अधिकार नागरिकों के पास बने रहेंगे, है ना। Right to life, liberty and property, है ना। ऐसा नहीं है एक समझौता हो गया तो अब नागरिक अपना अधिकार खो देंगे, नहीं, अधिकार बने रहेंगे। सरकार का ट्रस्ट की तरह केवल कर्तव्य है इन अधिकारों की रक्षा करना। ट्रस्ट यानी सर, ना, नागरिक जो है तो ट्रस्ट को यानी सरकार को तीन प्राकृतिक अधिकार देते हैं। कौन कौन से? कानून की व्याख्या करना, कानून की कानून का क्रियान्वयन यानी बेसिकली यही लेजिस्लेशन का, एग्जीक्यूशन का, और अगर कोई उल्लंघन करता है तो उसको दंड देने का यानी एडजुडिकेशन का राइट देते हैं। और ये अधिकार लेवियाथन की तरह किसी व्यक्ति या व्यक्ति समूह को नहीं बल्कि संपूर्ण समुदाय को सौंपे जाते हैं। सरकार का निर्माण होने के बाद भी समुदाय निश्चित होकर सो नहीं सकता, बल्कि है ना, निश्चिंत होकर सो नहीं सकता, बल्कि उसको सरकार की यानी ट्रस्ट की निगरानी करनी पड़ेगी। समुदाय ऐसा गृहस्वामी है जो घर की रखवाली के लिए पहरेदार पहरेदार रखता है, फिर वह स्वयं जाग जाग कर यह देखता है कि कहीं वह पहरेदार सो तो नहीं गया, है ना। लॉक ऐसा बोलता है कि समुदाय एक ऐसा गृहस्वामी है जो घर की रखवाली के लिए पहरेदार रखता है और फिर स्वयं जाग जाग कर यह देखता है कहीं वह पहरेदार सो तो नहीं गया है। लॉक के अनुसार क्रांति या समझौता भंग से वापस प्राकृतिक अवस्था नहीं आएगी बल्कि सरकार बदलेगी, है ना। तो भारत बना रहेगा, सरकार बदलती रहेगी। राज्य तो बना रहेगा, जबकि हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था आ जाएगी क्योंकि राज्य व सरकार का निर्माण समझौते से हुआ है और समझौता एक ही है ना। लोगों ने समझौता करके राज्य बना दिया, एक ही समझौता, राज्य समझौते का हिस्सा नहीं था हॉब्स में, ये केवल उसका परिणाम था। इस प्रकार पूरा संसार आरंभ में अमेरिका था। लॉक मेफ्लावर समझौता की बात करता है। इस प्रकार लॉक का सामाजिक समझौता दार्शनिक होने के साथ साथ ऐतिहासिक भी है, तो ये काल्पनिक नहीं है, है ना। और केवल जो हॉब्स का जो समझौता था ये केवल दार्शनिक था यानी काल्पनिक था। मेफ्लावर समझौता क्या था? ये 1620 में हुआ था बेसिकली। यह समझौता मेफ्लावर जहाज पर उन प्यूरिटन्स ने किया था जो सम्राट जेम्स प्रथम के धार्मिक अत्याचारों से बचने के लिए अमेरिका जा रहे थे। इस मेफ्लावर दस्तावेज द्वारा संसद में प्रथम बार लिखित और संवैधानिक सरकार का ढांचा प्रकट हुआ, जो बाद में संयुक्त राज्य अमेरिका बना, संयुक्त राज्य अमेरिका बना। फिर रॉल्स ने लॉक के अनुबंध सिद्धांत यानी सामाजिक समझौते सिद्धांत का अनुसरण कर न्याय का अपना प्रसिद्ध सिद्धांत दिया है, जिसमें आवश्यकता व योग्यता दोनों को वितरण का आधार बनाया गया। रॉबर्ट नॉजिक ने भी इसी अनुबंध के सिद्धांत के अनुरूप सरकार को एक ट्रस्ट माना है, जिसका उद्देश्य नागरिकों की संपत्ति की रक्षा करना है। नॉजिक ने केवल योग्यता आधारित वितरण ही सही माना, जबकि रॉल्स है योग्यता के साथ साथ आवश्यकता को भी महत्वपूर्ण मानता है वितरण के लिए। अब सरकार के अंग देख लेते हैं तो सरकार के तीन अंग होंगे। सरकार जिसे लॉक ट्रस्ट कहता है, इसके तीन अंग होंगे। पहला होगा विधायिका, विधायिका यानी कि लेजिस्लेशन, सॉरी लेजिस्लेटर, लेजिस्लेटर तो ये सर्वोच्च अंग होगा, विधायिका ये सर्वोच्च अंग होगा, सर्वोच्च अंग होगा। फिर कार्यपालिका है, तो कार्यपालिका और न्यायपालिका को ये अलग नहीं करता है, न्यायपालिका को ये अलग नहीं करता है, अलग नहीं देखता है। तो ब्रिटेन में अभी तक लगभग 2005 तक कार्यपालिका और न्यायपालिका दोनों एक ही थी। हाँ, तो चीन भी ऐसा देश है, फ्रांस भी ऐसा देश है जहाँ पर कार्यपालिका और न्यायपालिका में अंतर नहीं है, है ना, दोनों यानी दोनों एक ही चीजें हैं। फिर एक संघीय शक्ति, संघीय शक्ति इसका संबंध विदेश मामलों से है, बनाया गया। तो तीन अंग सरकार के बनाए गए थे, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका प्लस संघीय शक्ति। सरकार का स्वरूप कैसा होगा? स्वरूप, स्वरूप कैसा होगा सरकार का? तो सरकार का स्वरूप रिप्रेजेंटेटिव होगा, यानी प्रतिनिधि, प्रतिनिधि, निधित्वात्मक होगा, यानी रिप्रेजेंटेटिव होगा, लोकतांत्रिक होगा, लोकतांत्रिक होगा। और ये लोकतांत्रिक यानी जो लॉक का लोकतंत्र कैसा है, ये संरक्षणवादी है, यानी संरक्षणात्मक लोकतंत्र है, यानी कि जो राज्य का निर्माण किया गया है वो लोगों के संरक्षण के लिए किया गया है। और लॉक में देखा जाए तो संपत्ति के संरक्षण के लिए, हाँ, तो ये बेसिकली ये प्रोटेक्टिव, प्रोटेक्टिव डेमोक्रेसी है ये, जो उसका, जिसका लाग ना, इसका, जिसकी लॉक एडवोकेसी करता है। तो जो कार्यपालिका है और न्यायपालिका दोनों एक ही होंगे, अलग-अलग नहीं होंगे, लेकिन राजतंत्रात्मक व्यवस्था होगी, राजतंत्रात्मक व्यवस्था होगी और सीमित राजतंत्र होगा, है ना, ऐसा नहीं है कि निरंकुश राजतंत्र होगा हॉब्स की तरह, तो ये भी है। तो इसमें चलिए पढ़ लेते हैं इसको। तो लॉक सरकार के तीन अंग बताता है, शक्ति पृथक्करण का समर्थन करता है, विधायिका, कार्यकारी या कार्यपालिका और संघीय शक्ति। विधायिका ये लेजिस्लेटिव पावर इसके पास होगी तो यह सबसे सर्वोच्च होगी, यह जनता द्वारा स्थापित न्यास ट्रस्ट है। कार्यकारी या कार्यपालिका शक्ति एग्जीक्यूटिव पावर, कार्यपालिका अर्थात राजा विधानमंडल के अधीन है। लॉक न्यायपालिका को कार्यपालिका का ही एक अंग मानता है, न्यायपालिका को कार्यपालिका का ही एक अंग मानता है। संघीय शक्ति इसका संबंध आज के विदेश विभाग से है।
शासन और सरकार के कार्य क्या होंगे? लॉक के अनुसार सरकार के ये तीन अंग एक दूसरे से अलग अलग कार्य करते हैं। ये तीन अंग, ये तीनों अंग एक दूसरे से अलग अलग कार्य करते हैं तथा इन्हें शासित करने वाले व्यक्तियों में कार्य के अनुरूप गुण व शक्तियां होनी चाहिए। कार्यपालिका का सत निरंतर चलना चाहिए, जबकि विधायिका के लिए ऐसा करना आवश्यक नहीं है, इसलिए इनका पृथक्करण आवश्यक है। लॉक के अनुसार न्यायिक कार्य विधायिका या कार्यपालिका दोनों से भिन्न है, इसलिए कम से कम विधायिका से तो इसको अलग रखना चाहिए। लेकिन लॉक न्यायिक व कार्यपालिका के कार्यों के कार्यों को एक ही अंग के रूप में समझता है। व्यवस्थापिका तो सरकार का सर्वोच्च अंग होना चाहिए, क्योंकि यह बहुमत का प्रतिनिधि व उसके प्राकृतिक अधिकारों का अंतिम संरक्षक है। इसकी सुरक्षा हेतु समझौता किया गया है। लॉक ने व्यवस्थापिका व कार्यपालिका में पृथकता मानते हुए पृथकता मानते हुए भी कार्यपालिका को व्यवस्थापिका के अधीनस्थ बताया। तो अंतर तो मानता है, लेकिन फिर भी ये कार्यपालिका को व्यवस्थापिका के अधीनस्थ मानता है। अब हम लॉक के संप्रभुता संबंधी विचार देखेंगे तो संप्रभुता बेसिकली दो प्रकार की हो सकती है। एक तो निद्रित संप्रभुता यानी स्लीपिंग संप्रभुता, ये समुदाय के पास होती है, समुदाय के पास होती है, नागरिकों के पास होती है, तो स्लीपिंग संप्रभुता इसे कहते हैं। जो नागरिकों के पास संप्रभुता होती है उसे स्लीपिंग संप्रभुता कहते हैं। क्यों? क्योंकि नागरिकों के पास पाँच वर्ष में ही एक बार संप्रभुता आती है जिससे वो सरकार को बदल सकते हैं। एक जागृत संप्रभुता होती है राजा के पास होती है। तो बार्कर ने बताया है कि लॉक के राजनीतिक सिद्धांत में कम से कम चार संप्रभु हैं। पहला लोगों का समुदाय, लोगों का समुदाय, दूसरा समुदाय द्वारा नियुक्त प्रतिनिधियों की संस्था, तीसरा विधायिका और चौथा कार्यपालिका। अब सहमति व सहमति व यानी कंसेंट, सहमति व विरोध का, तो सहमति देख लेते हैं। तो जो कंसेंट है वो लॉक दो प्रकार के कंसेंट बोलता है। एक तो प्रत्यक्ष कौन प्रत्यक्ष, तो एक बार तो आप कॉन्टेक्ट हो गया तो अब प्रत्यक्ष जो सहमति है, प्रत्यक्ष यानी डायरेक्ट कंसेंट है, ये तो बार बार नहीं ली जा सकती। लेकिन अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष कंसेंट क्या है ये इसको देखते हैं। तो जो आने वाली जनरेशन है ये अप्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से कंसेंट देती है। तो अगर हम कानूनों को मानते हैं, जो राज्य द्वारा कानून बनाए जाते हैं उनको हम मानते हैं, तो हम अप्रत्यक्ष रूप से सरकार को अपना कंसेंट दे रहे हैं ना। अगर हम अपने अधिकारों, राज्य द्वारा दिए गए अधिकारों का उपभोग करते हैं तो हम प्रत्यक्ष रूप से सरकार को अपनी कंसेंट दे रहे हैं। अगर हम विधिक कार्यों में या हमें विधिक दर्जा मिला हुआ है ना, राज्य में, राज्य का नागरिक हमें बनाया जा रहा है, हम उसकी नागरिकता का उपभोग कर रहे हैं, तो ये इस प्रकार से हम राज्य को इनडायरेक्ट या अप्रत्यक्ष रूप से कंसेंट दे रहे हैं कि हाँ हम आपकी अथॉरिटी को स्वीकार करते हैं। तो सहमति या विरोध, तो लॉक समझौते के द्वारा जिस राज्य सरकार का गठन करवाता है वह जन सहमति पर यानी कंसेंट पर आधारित है।
लॉक ने दो प्रकार की सहमति बताई है, एक तो प्रत्यक्ष यानी डायरेक्ट कंसेंट, यह कॉमनवेल्थ के निर्माण के समय दी गई सीधी सहमति है, लोग वयस्क होने पर राज्य के कॉमनवेल्थ के प्रति निष्ठा की शपथ लेते हैं। दूसरा अप्रत्यक्ष यानी इनडायरेक्ट कंसेंट है, जिस व्यक्ति के पास किसी राज्य में संपत्ति, पदाधिकार या उसके कानूनों के प्रति वफादारी हो तो यह अप्रत्यक्ष सहमति होती है, इसमें शपथ या घोषणा की आवश्यकता नहीं होती है। अगर सरकार, जिसे लॉक ट्रस्ट कहता है, समझौते का पालन नहीं करती है तो उसे सुधारा, बदला या भंग किया जा सकता है। शर्त सिर्फ इतनी है कि बहुमत के आधार पर होगा ये परिवर्तन, ना कि अल्पमत के आधार पर। लॉक ने ऐसे पांच अवसर बताए हैं आधारों पर सरकार को बदला जा सकता है। पहला, जब सरकार कानून की जगह अपनी मनमानी स्थापित करे, जब सरकार विधानमंडल की बैठकों या कार्यों में बाधा पहुंचाए, जब सरकार बिना जन सहमति के चुनाव की पद्धति या परिणाम बदले, जनता को विदेशी सत्ता के अधीन धकेले, जब सर्वोच्च कार्यकारी सत्ता कानून का उल्लंघन करे। तो इन स्थितियों में इन स्थितियों में राज्य को बदला जा या सरकार को बदला जा सकता है ना, ये बात भी है। तो अब ये बेसिकली विरोध का विरोध का यहीं पर ये है सहमति और विरोध, तो विरोध यही है ना, इस संदर्भ में हम विरोध कर सकते हैं राज्य का। लॉक के धर्म संबंधी विचार, तो लॉक के अनुसार धर्म व्यक्तिगत मामला है या अंतरात्मा का क्षेत्राधिकार है। राज्य को इसमें जब तक हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए जब तक वह सामाजिक अव्यवस्था पैदा ना करे। तो जब तक सामाजिक सामाजिक अव्यवस्था ना फैले राज्य को उसमें हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। लॉक धर्म परिवर्तन के विरुद्ध है। लॉक के अनुसार शक्ति हृदय परिवर्तन नहीं कर सकती है। उसके अनुसार यह विचार आधुनिक धर्मनिरपेक्ष अवधारणा से साम्य रखते हैं। निष्कर्ष क्या है कि लासलेट के अनुसार लॉक ना तो व्हिग परंपरा का प्रवक्ता था, ना ही सोलह सौ अठासी की गौरवपूर्ण क्रांति का समर्थक था। सीबी मैकफर्सन क्या कहता है कि लॉक बुर्जुआ यानी पूंजीवादी समाज का प्रवक्ता व सिद्धांतकार था। सीबी मैकफर्सन लॉक को स्वत्वमूलक व्यक्तिवादी और उसके उदार संविधानवाद को पूंजीवादी विनियोग व बुजुर्वा व बुर्जुआ की तानाशाही के रूप में निरूपित करता है। चार्ल्स वुड ने लॉक को कृषि पूंजीपति का प्रवक्ता माना है। रिचर्ड एशक्राफ्ट लॉक के क्रांति समर्थक होने के कारण कहता है कि क्रांतिकारियों के रूप में लॉक का आकलन वामपंथ व दक्षिणपंथ दोनों के लिए समस्याएं पैदा करता है, क्योंकि वामपंथी उसे बुर्जुआ समर्थक और दक्षिणपंथी उसे अमूलवादी यानी रेडिकल कहते हैं। विचारक लॉक की आलोचना में कहते हैं कि उनके राजनीतिक सिद्धांतों के प्रच्छन्न अर्थ यानी हिडन मीनिंग निकाले जा सकते हैं। वह कहता कुछ है जबकि वास्तविकता कुछ और है। फिर ब्रिटिश जो दार्शनिक है बर्ट्रेंड रसल ने लॉक के योगदान के बारे में लिखा है कि लॉक के उत्तराधिकारी प्रथम बार्कले व ह्यूम हैं, दूसरे वे फ्रेंच फिलासफर जो रूसो के स्कूल के नहीं हैं, और तीसरा बेंथम व दार्शनिक अमूलवादी, चौथे प्रमुख यूरोपीय भूखंड का दर्शन कार्ल मार्क्स व उसके शिष्य। फिर स्वतः व्यक्तिवाद हमने बताया था कि ऐसा है ना कि व्यक्ति के पास अपनी योग्यता या क्षमता के आधार पर है ना कितनी भी धन संपत्ति इकट्ठा करने का अवसर होता है, कर सकता है वो, है ना। ऐसा आगे चल के कौन बताता है, और नॉजिक भी ऐसा बोलता है। यही है कि आप पजेसिव इंडिविजुअलिज्म का वकालत करते हैं। फिर हमने लॉक से संबंधित महत्वपूर्ण कथन देखते हैं तो वाल्टेयर कि शायद ही लॉक से अधिक संत समान, अधिक व्यवस्थित, असाधारण व्यक्ति, अधिक सटीक तर्कवादी कोई विचारक हुआ हो जो इतना इतना कि John Locke रहा है। सिबली क्या बोलता है कि पुनर्जागरण में जिस ज्ञान शास्त्र की तलाश है वह लॉक में स्पष्टतः परिलक्षित होती है, जबकि हॉब्स प्राकृतिक वैज्ञानिक है। प्रोफेसर वाहन व डनिंग लॉक ने दोहरे समझौते का प्रतिपादन नहीं किया है। फिर सी ई वाहन, लॉक का संप्रभुता से संबंधित कोई सिद्धांत है ही नहीं, नागरिक सरकार का वास्तविक शासक व्यक्ति है। सी बी मैकफरसन, लॉक के संपत्ति संबंधी विचारों में वेतन दासता पाई जाती है। मैक्सी, लॉक ने व्यक्तिवाद को अजेय राजनैतिक तथ्य बनाया। सिवाइन, लॉक के प्रभाव की चरम परिणति अठारहवीं सदी के अंत में अमेरिका व फ्रांस में होने वाली क्रांतियों के रूप में हुई है। सिवाइन, लॉक के क्रांति के अधिकार के बारे में आग्रह के बावजूद वह क्रांतिकारी नहीं था। प्रेमनार्ज ये क्या बोलता है कि लॉक हमारे युग के महान उदारवादियों में प्रथम है। लास्की, लॉक ने राज्य को एक विशाल अर्थ भार वाली कंपनी माना। लास्की फिर से बोलता है कि लॉक के प्रश्न आज भी हमारे सामने प्रश्न है। कार्ल कार्ल रोजर्स, लॉक का चिंतन अठारहवीं सदी के लिए एक पराभौतिक तथा शिक्षा, धर्मशास्त्र, नैतिकता और राजनीति के लिए ऐसा सिद्धांत प्रस्तुत कर रहा है जो व्यक्तिवाद, उपयोगितावाद व पूंजीवाद की लहर से मेल खा रहा था। एबेंस्टीन ये बोलता है कि श्रम को संपत्ति तथा मूल्य का स्रोत बनाकर लॉक ने नए राजनीतिक अर्थशास्त्र की भाषा में नए वर्ग द्वारा सत्ता ग्रहण की व्यवस्था की। पेरी व वाहन ने लॉक को व्यक्तिवाद का प्रचारक बताया। सेल्डन बोलिन ने लॉक को सामाजिक पहलू में राजनीति राजनीतिक पहलू को गौण बनाने वाला दार्शनिक बताया है। वाल्टर उन्हें स्त्रियों के समान अधिकारों का आधार तैयार करने वाले पितृ सत्ता का दुश्मन के रूप में बताया है। बर्ट्रेंड रसल लॉक के उत्तराधिकारी प्रथम बार्कले और ह्यूम है, दूसरे फ्रेंच फिलासफर रूसो के स्कूल के नहीं हैं, तीसरे बेंथम व दार्शनिक के मूलवादी, चौथे प्रमुख यूरोपीय भूखंड का दर्शन कार्ल मार्क्स व उसके शिष्य। यही है लॉकियन प्रोविजो, तो हमने बताया ही था कि हाँ, एक है ना शर्त है जो आगे है ना लॉजिक देता है कि लॉक क्या कहता है, जो लॉकियन प्रोविजो है या लॉकियन शर्त है कि आप संपत्ति तो कितनी भी इकट्ठा कर सकते हैं, संपत्ति तो आप कितनी भी इकट्ठा कर सकते हैं, लेकिन उसकी एक शर्त है कि आप दूसरों के लिए पर्याप्त छोड़ दें, दूसरों के लिए आप पर्याप्त छोड़ दें। आगे चल के हम देखते हैं कि रॉबर्ट नॉजिक है वो भी ऐसी ही बातें करता है कि आप संपत्ति तो कितनी भी इकट्ठा कर सकते हैं, लेकिन इससे किसी दूसरे की जो स्थिति है वो गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, तो स्थिति दूसरे की गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, समा है ना। तो कोई व्यक्ति पहले से गरीब नहीं होना चाहिए, ऐसी आप व्यवस्था करें। फिर आप हमने उदाहरण भी दिया था पानी तालाब वाला और कोरोना वाला। तो चलिए यहाँ से हम ब्लॉग समाप्त करते हैं। दोस्तों अगर आपको सीरीज अच्छी लग रही है चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो धन्यवाद, मिलते हैं अगले फिलासफर के साथ, अगले थिंकर्स के साथ। तब तक के लिए good bye, thank you, thank you very much for discussion.